नमस्कार दोस्तों, आज अपन इस वीडियो के अंदर बकरियों के अलग अलग ब्रीड के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि Sojat, बोर, उस्मानाबादी, Jamunapari, Sirohi, beetal और भी बाकी बहुत सारी नस्ल इंडिया के अंदर पाले जाते हैं। लेकिन ये जो मेनली नस्ल है जो मैक्सिमम क्वांटिटी में इंडिया के अंदर और इंडिया के बाहर के रीजन में पाली जाती है, मीट पर्पस पर्पस के लिए या मिल्क पर्पस के लिए। जैसे कि सानियन हो गई, वो मिल्क पर्पस के लिए पाली जाती है। संगमनेरी, Sirohi, beetal वो मीट पर्पस के लिए पाली जाती है। beetal को मिल्क पर्पस के लिए भी पाली जाता है। ये सभी नस्लों की जानकारी अपन इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं, तो आप इस वीडियो के एंड तक देखिए, आपको पूरा समझ में आएगा। जो भी नस्ल है, जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे कि beetal है, तो beetal का पूरा डिटेल्स इस फोटो के अंदर आप देख पाए होंगे वीडियो को पॉज करके। beetal का रंग कौन सा है, किस मतलब किस सेक्टर से वो बिलोंग करते हैं, कि जैसे beetal है तो पंजाब से बिलोंग करते हैं। इस टाइप्स के beetal का पूरा डिटेल्स इसके अंदर दिया है। और बाकी जो भी नस्ल है, जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे, जैसे कि अभी ये बर्बरी है, तो बर्बरी का आ, सेक्टर कौन सा है, मतलब कहाँ से बिलोंग करती है, उसका रंग कौन सा है, उसका कलर कौन सा है, उसका वेट क्या होता है, मतलब अडल्ट का वेट क्या रहता है, और जो बर्थ मतलब पैदा होने वाले बच्चे का क्या वेट रहता है, बकरी का क्या वजन रहता है अडल्ट, और वो ट्विन देने का परसेंटेज कितना रहता है और ट्रिपल देने का परसेंटेज कितना रहता है, ये पूरा जानकारी उसका ब्रीड का ऊपर नाम लिख के आ रहा है। जैसे कि अभी ये Jamunapari लिख के आया है, इस टाइप से उसका पूरा डिटेल्स दे दिया है इस वीडियो के अंदर, पूरा अलग अलग फ़ोटो के साथ उन उस ब्रीड का फ़ोटो और उसका बाकी पूरा डिटेल्स अपन ने इसके अंदर मेंशन करके दिया है। जैसे आप देख रहे हैं उस्मानाबादी goat है, उस्मानाबादी गोट्स बोलते हैं, ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। तो ये किस पर्पज़ के लिए पाले जाते हैं, मीट पर्पज़ के लिए। इस तरह से जैसे ये Sojat होते हैं, किस पर्पज़ के लिए पाले जाते हैं, दूध और मांस के लिए, मतलब इस तरह से। और बाकी उसका अदर जो डिटेल्स है, किस जगह पे उसको पाल सकते हैं, स्टॉल फीडिंग पे पाल सकते हैं या घुमा फिरा के चरा के अपन इनको पाल सकते हैं, ये पूरा इसके अंदर दिया है। जैसे सुरती goat है, ये गुजरात से बिलोंग करती है, उसका कलर वाइट होता है, उसका वेट तीस के जी होता है अडल्ट का, और फीमेल का थर्टी टू के जी होता है। ये सानियन है। जैसे सानियन को किस पर्पज़ के लिए पाला जाता है, ये सबको मालूम है। सानियन को अपन मिल्क मार्केट के लिए, दूध के लिए पालते हैं सानियन। सानियन का दूध का रेट कितना होता है, वन टाइम का पर डे दूध अपन एक से डेढ़ लीटर, मतलब दो टाइम का मिला के अपन तीन से चार लीटर दूध इससे अपन पा सकते हैं सानियन से। जैसे ये हो गई beetal, तो beetal का वेट गेन बहुत अच्छा होता है। तीन महीने के बच्चे का वेट आराम से बीस के जी male का जाता है और फीमेल का भी बीस के जी के करीब, और male का बीस पच्चीस के जी जाता है। उसी तरह बोर को भी अपन मीट पर्पज़ के लिए पाले जाते हैं। अभी इधर महाराष्ट्र के रीजन में उसको ब्रीडिंग के लिए, मतलब बेचने के लिए ज़्यादा क्वांटिटी में पालते हैं, ऐसा है। तो हर एक नस्ल का और अपनी खुद की कुछ तो पहचान है, उनका कुछ तो साइन है, उनके कुछ तो एडवांटेजेस है, ये पूरे इस वीडियो के अंदर कवर किए हैं। आप पॉज करके पूरा जूम करके देख सकते हैं कोई किस ब्रीड के क्या फ़ायदे हैं क्या नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर आपको कुछ दिक्कत आ गई तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, उसके ऊपर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं आप, या मुझे कॉल भी कर सकते हैं। अपने इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के अंदर शेयर कीजिए और आ, क्योंकि सबको ये इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। Thank you everybody, thank you so much.